इसराइल और इरान के बीच भयंकर तरनाव के हालात हैं और इस बीच में ख़बर है कि इरान ने इसराइल पर ड्रोन और बलिस्टिक मिसालों से हमला कर दिया है ज Gibra प्रजन के उपर अमेरिका की सेरा ने नेस्तो नाबूत करने का दावा किया है इरान और इसराइल के बीच तनाव चल रहा है और इस बीच में ये हमला किया गया है जिसे अमेरिका ने नाकाम कर दिया है देखें रिपोर्ट इरान की समाचार एजनसी आईसने ने बताया है कि इरान के पास ऐसी 9 प्रकार की मिसाइले हैं जो इसरेल तक पहुँच कर हमला करने की ताकत रखती है इन में से कुछ के स्पीड 900 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से 2000 किलोमेटर की रेंज में जाकर हमले कर सकती हैं इरान ने आज अपनी 9 मिसाइलों की ताकत पूरी दुनिया को दिखाई है लेकिन इन में भी 5 मिसाइलें ऐसी हैं जिससे अमेरिका और इसरेल के जनरल खौफ खाते हैं इरान की पहली घातक मिसाइल सेज्जिल मिसाइल सेज्जिल मिसाइल इरान के द्वारा दो चर्णों में विक्सित की गई है ये मध्धम दूरी की बैलेस्टिक मिसाइल है इरान ने सेज्जिल मिसाइल 1990 के दशक के अंत में बनानी शुरू की थी इसका डिसाइन इरान के जेलजल SRBM से लिया गया था सेज्जिल मिसाइल की लंबाई 18 मीटर व्यास 1.25 मीटर और कुल वजन 23,600 किलोग्राम है ये 2000 किलोग्र की रेंज तक हमले कर सकती है ये हमला 700 किलोग्राम के पेलोड बारूद के साथ हो सकता है इरान की दूसरी घातक मिसाइल खाबर मिसाइल इरान की खाबर मिसाइल को खुर्रम शहर पोर के नाम से भी जाना जाता है खाबर मिसाइल इरान की मिसाइल फैमली की चौथी पीडी की मध्यमदूरी की बैलेस्टिक मिसाइल है ये मिसायल इरान के रक्षा मंत्राले ने बनाई है और इस मिसायल की मारक्षमता 2,000 किलो मीटर है और ये मिसायल 1500 किलोग्राम बारूद और हथियार ले जाने की क्षमता रखती है इस मिसायल का नाम इरानी शहर Khurram शहर के नाम पर रखा गया था जो 1980 के दशक में एराक एरान युद्ध के दोरान खतरनाक जंग का एक मैदान बन गया था खोर्रम शेयर मिसाइल को खेबर मिसाइल भी कहा जाता है इसका नाम अरब में खेबर की लडायी की दोरान जीते गये एक किले के नाम पर रखा गया है ये मिसाईल इरान में सयाद त्री मिसाईलों के साथ एक खास समारों में दिखाई जा चुकी है इरान की तीसरी घातक मिसाईल इमाग मिसाईल इमाग मिसाईल इरान की मिसाईल कारिक्रम की एक महतोपूर कड़ी है इसकी मारक्षमताल लगभग सत्रह सो किलो मीटर है ये मिसाइल 750 किलोग्राम वजन के बारूत ले जा सकती है इमार इरान की पहली गाइड़ बलेस्टिक मिसाइल है जो सता से सता पर मार करती है ये मिसाइल अपने लक्ष के 500 मीटर के दारे में 60ी खमला कर सकती है इसरेल इस मिसाइल को अपने लिए विशेश खत्रा मांता है इरान की चौथी घातक मिसाइल शहाब थ्री मिसाइल शहाब मिसाइल भी इरान में विच्सित की है ये इरान का स्वदेशी प्रोजेक्ट है लेकिन इसका डिसाइन उत्तर कोरिया की नोडोंग वन पर आधारित मध्यम दूरी की मिसाइल पर मिलता जुलता है इसमें तरल इंधन का इस्तिमाल होता है ये मोबाइल बैलेस्टिक मिसाइल है ये 1200 किलोग्राम विस्पोटक के साथ भी लॉंच की जा सकती है इसकी रेंज 1000 किलोमीटर है हलके पे लोड के साथ ये 2000 किलोमीटर तक मार कर सकती है ये मिसाइल चीन में बनी होए देशान नर्देशक के द्वारा संचालित होती है शहाग 3 मिसाइल का इस्तिमाल इरान की एलीट पोस इस्लामिक रिवोलुशन भी गार्ड्स बोरगी करती है इरान की पांचवी गातक मिसाइल फत्ता 2 मिसाइल फत्ता 2 इरान में विक्सित हाइपरसोनिक मिसाइल का एक नया एडिशन है हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइलों की टेक्नलोजी को मिला कर बनाई गई है इस प्रोजेक्ट पर अब भी काम भूड़ा है और अविश्य में इसके और संसकरण बनाए जाने की उम्मीद है फत्ता 2 मिसाइल की मारक्षमता 1500-1800 किलो मिटर है और इसे बिना पैचाने लक्ष को भेदने और निशाना साथने के लिए डिजाइन किया गया है इस मिसाइल के दो हिस्से हैं पहला हिस्सा फत्ता 2 खोस इंधन बुस्टर है जो मिसाइल को अंतरिक्ष से एक निश्चित उंचाई तक ले जाता है और दूसरा हिस्सा ग्लाइडिंग वार हिड है जो बुस्टर से अलग होता है और इसमें एक तरल इंधन वाला रॉकेट इंजन है फत्ता 2 मिसाइल को इरान के लिए रणनेतिक हथियार के रूप में डेजाइन किया गया है जो उच्च सठीक्ता के साथ लक्ष पर हमला करने और पहचान से बचने की क्षमता रखती है फत्ता 2 हाइपरसोनिक मिसाइल इरान की सबसे खातक मिसाइल है जिसके बारे में कहा जाता है कि ये आईरन डोम के कवच को भी तोड़ने की ख्षमता रखती है दरसल अभी तक इस मिसाइल को लेकर इरान ने बड़े बड़े दावे किये हैं और इनमें से एक दावा ये भी है कि ये मिसाइल आईरन डोम को तोड़ देगी जब इरान ने ये मिसाइल बनाई थी तब इरान में इतना जोश आ गया था कि उसने तहरान की सड़क पर एक वोट लगा दिया था इस वोट में लिखा था कि इसरेल के शहर तेल अवीब को खत्म करने के लिए अब सिर्फ 400 सेकंड चाहिए आखिर इरान की हाइपरसोनिक मिसाइल में असा क्या है कि वो सिर्फ 400 सेकंड में इसरेल को तबाह करतेगी 6 जून 2023 को इरान ने फत्ता हाइपरसोनिक मिसाइल दुनिया के सामने पेश की थी और 3 जूलाई 2023 को इरान ने घोशना कर दी कि वो इस मिसाइल को युद्दपोद पर तहनात करने जा रहा है यानि सिर्फ एक महीने से कम समय में इरान ने पूरी दुनिया को चौका दिया है इस मिसाइल की रेंग 1400 किलोमीटर है और ये मैक 15 की गती से टारगेट को नश्ट करती है मैक 15 का मतलब ये है कि सिर्फ एक सेकंड के अंदर करीब पांच किलोमीटर की दूरी तैकर लेगी इस हिसाब से इरान एराक बॉर्डर से 1287 किलोमीटर दूर इसराइल तक महुंचने में इस मिसाइल को सिर्फ 257 सäकंड लगेंगे यानि ये मिसाइल सिर्फ साड़े चार मिनट के अंदर इसराइल को हिट कर देगी इरान के अंदर इस हाइपरसॉनिक मिसाइल के निर्मान के बाद बहुत जवरदस्त जोश है इरान के सरकारी डीवी में ये दावा किया गया है ये हाइपरसॉनिक मिसाइल अमेरिका के एर डिफेंस और इसराइल के आइरन डॉम के डिफेंस को भी भेदने में सक्षम है इरान के इन बड़े बड़े दावों पर इसराइल की भी तेयोरियां चड़ गई है इसराइल के रक्षा मंत्री योफ गलेंट ने इरान के दावों को खारिज करते हुए कहा है कि मैंने सुना है कि हमारे दुश्मन उन हतियारों के बारे में शेखी भगार रहे हैं जो वो विकसित कर रहे हमारे पास ऐसे किसी भी विकसित हतियार के लिए और भी बहतर जवाबी हतियार तयार है चाहे जमीन पर, हवा में या समुद्री शेत्र, इरान जहां भी हमला करेगा बेहतरीन जवाब मिलेगा इसराइल की सरकारी डिफेंस कमपनी रफाइल ने बताया है कि उसके पास हाइपरसॉनिक विसाइल इंटरसेप्टर करने वाला सिस्टम है कमपनी के टूटर हैंडल पर एक डिफेंस सिस्टम वाला वीडियो भी रिलीस किया गया इसराइल दुनिया के उन देशों में से है जिनकी डिफेंस शमता का हर कोई लोहा मानता है इसराईल के पास दूनिया का best air defense system है, इसराईल का दावाए कि उसे दुनिया में पहली बार हाइपर सॉनिक missile का भी interceptor तैयार कर लिया है SkySonic नाम का Hypersonic Missile Interceptor System आवाज से 10 गुना तेज यानि Mac-10 तक की रफ्तार से गुज़रती Missile को ट्रेस कर सकता है Hypersonic Missile लॉंच होने के बाद भी अपनी राह बदल लेती है SkySonic फिर भी उन्हें ट्रैक कर लेगा यही नहीं SkySonic Hypersonic Ballistic Missile और Hypersonic Cruise Missile दोनों तरह की Missile को Intercept कर सकता है इसराइल ने बिल्कुल साफ कर दिया है कि उसको पता है कि अपने नागरिकों की सुरक्षा कैसे करनी है अगर युद्ध हुआ तो दुश्मनों पर करारा प्रहार करेंगे अगर युद्ध हुआ तो यह पता चल जाएगा कि कौन ज्यादा ताकतवर है आगर Hypersonic Missile में ऐसा क्या कास होता है जो हर देश इसको बनाना चाहता है Hypersonic Missile एक ऐसा हत्यार है जो 5 Mac की गती या इससे भी ज्यादा की स्पीड से उडान भरती है एक Mac Speed का मतलब है ध्वनी की स्पीड के बरावती गता है ध्वनी यानि आवाज एक घंटे में 1225 किलोमीटर की धूरी तैकट लेती है इस तरह एक Mac Speed का मतलब है 1225 किलोमीटर प्ति गंटा पांच Mac Speed का मतलब है 6125 किलोमीटर प्ति गंटे के रफ्ता हाइपरसॉनिक मिसाइल पलेस्टिक मिसाइल से ज्यादा सटीक निशाना लगाती है हाइपरसॉनिक मिसाइल का मुचाई पर गुज़नने की जज़ा से रडार की पकड़ में नहीं आती है यहीं वज़ाए कि हाइपरसॉनिक मिसाइल एर डिफेंस को तोड़ देती है यॉरप के कई देशों ने युक्रेन को अपने डिफेंस दिये हैं फिर भी किंजल हाइपरसॉनिक पिसाइल को वोई ये डिफेंस नहीं हो सिता और यही वज़ा है कि हाइपरसॉनिक पिसाइल के दिर्मान का दावा करके हीरान के रेवलूशनरी गार्ड के कमान्डर्स फूले नहीं समा रहे हैं इन समाने दाराी सराट बस्यार बस्यार बालाई इस फूलो नियू और गजब को शवड़ा को पिरोन जब रूलोड़नी कि त का इन हम समाना घुखलादी के दावल गल कुल मिलाकर मिडिलीस्ट के हालात तनाफूर बने हुए है और इसराइल एरान के बीच कभी भी एक बड़ा युद्द छिड़ सकता है झाल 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 झाल